नमस्कार दोस्तों, हमारे shorthand Lab Prayagraj channel पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे पंजाब सबॉर्डिनेट सिलेक्शन बोर्ड से कुछ स्टेनोग्राफर की Vacancy आई हुई है, उसके विषय में इस टेबल कंटेंट्स के माध्यम से एक ब्रीफ इन्फॉर्मेशन मैं आप सबको प्रोवाइड कर दे रहा हूँ, जिसमें पोस्ट के details, eligibility, qualification, fees structure जो भी होगा मैं नीचे जो है डिटेल में आप सबको प्रोवाइड करता जा रहा हूँ। तो आइए नीचे टेबल कंटेंट्स देखते हैं क्या लिखा है। आप देख सकते हैं रिक्रूटमेंट ऑर्गेनाइजेशन जो है वो पंजाब सबॉर्डिनेट सिलेक्शन बोर्ड है और जो पोस्ट की डिटेल है वो है स्टेनोटाइपिस्ट पहली और दूसरी जो है जूनियर स्केल स्टेनोग्राफर। तो दो तरह की पोस्ट है ये। टोटल नंबर ऑफ Vacancy जो है वो तीन सौ चौंतीस की है और जिसकी ग्रेड पे होगी पहले जो है स्टेनोटाइपिस्ट की होगी वो बत्तीस सौ जी पी की होगी और जो जूनियर स्केल स्टेनोग्राफर होंगी उनकी छत्तीस सौ ग्रेड पे की होगी। ओके, जॉब लोकेशन जो होगी वो पंजाब ही होगी, पंजाब के किसी भी ज़िले में। और इसकी जो लास्ट डेट होगी वो पाँच फरवरी और फॉर्म का स्टार्टिंग जो डेट होगा वो छः जनवरी। तो कहने का मतलब एक माह का वक्त आप सबको फॉर्म फिलअप करने का मिलेगा। और मोड ऑफ अप्लाई जो है वो ऑनलाइन होगा। ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पे दी गई है। मैं इस वेबसाइट को टेलीग्राम पे भी आप सबको प्रोवाइड कर दूंगा, वहाँ पे आप सब जा कर के इसे चेक कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेट्स लिखी हुई है। अप्लाई स्टार्ट छः एक दो हज़ार बाईस और अप्लाई लास्ट जो है वो पाँच दो दो हज़ार बाईस। और एग्ज़ाम डेट अभी दी नहीं गई है, वो आप सबको नोटिफाई की जाएगी। एप्लीकेशन फ़ीस जो है वो जनरल और ओबीसी की एक हज़ार है, बहुत महंगी फ़ीस है भाई। और S C B C E W S की दो सौ पचास है, ई एस एम डिपेंडेंट्स की दो सौ है और पी एच पी डब्ल्यू डी की पाँच सौ है। और मोड ऑफ पेमेंट जो है वो ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों किया गया है। और नीचे कुछ डिटेल देखते हैं। एज लिमिट जो है इसकी अट्ठारह से सैंतीस साल है। कहने का मतलब मिनिमम जो है अट्ठारह साल और मैक्सिमम जो है वो सैंतीस साल है। कुछ लोगों को इसमें रिलैक्सेशन दिया जाएगा, वो पंजाब सरकार की जो भी उनका एज रिलैक्सेशन रूल्स होगा उसके अकॉर्डिंग आप सब उसको देख लीजिएगा क्या रिलैक्सेशन है। इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो है एक ब्रीफ में आया हुआ है, अभी डिटेल नोटिफिकेशन जो है कल तक आ जाएगा। ओके, और नीचे देखिए आप पोस्ट की डिटेल देख लीजिएगा। तीन सौ चौंतीस में जो है स्टेनोटाइपिस्ट की तीन सौ बारह है और जूनियर स्केल स्टेनोग्राफर की बाईस है, जिसकी क्वालिफिकेशन है ग्रेजुएट प्लस स्टेनो और सेकंड की भी सेम है ग्रेजुएट प्लस स्टेनो। अब यहाँ पे देखते हैं टाइपिस्ट जो है स्टेनोटाइपिस्ट की Vacancy की सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा। The selection process of Punjab P S S B stenotypist and junior scale stenographer vacancy included following stages. Written examination होगा, स्किल टेस्ट होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। ये नया इन्होंने जोड़ रखा है शायद, या पंजाब गवर्नमेंट में इस तरीके से चलता ही होगा मेडिकल एग्जामिनेशन। बहुत ही संक्षिप्त में मैंने इस आपको ये डिटेल बता रखी है, तो आप सब इस तरीके से आप देख लीजिएगा। यहाँ पे डिटेल दी गई है किस तरीके से आप फॉर्म सबमिट करेंगे। हालांकि फॉर्म जो है वो छः तारीख से स्टार्ट होगा, तो आप सब जो है आ, कल तक इंतज़ार करिए कि इसका नोटिफिकेशन जो है फाइनल नोटिफिकेशन आ जाए। अभी एक ब्रीफ इन्फॉर्मेशन आया हुआ है वहाँ से। और यदि चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। ओके, वीडियो के लास्ट तक जुड़े रहने के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया।